नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। सबसे पहले आपको यह Disclaimer देना चाहता हूं कि यह वीडियो सिर्फ मैं अपने होमवर्क के लिए बना रहा हूं। अगर आप इस शेयर को जो भी डिटेल आप देख रहे हैं यह अपने आप financial advisor से ज़रूर सलाह लेकर के तभी आप इसमें इन्वेस्टमेंट करिएगा। तो इस बात को आप विशेष ध्यान रखें कि यह सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन और के पर्पज़ से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये कोई टिप्स है नहीं और कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक स्टडी पे बेस्ड है यह वीडियो। और इस शेयर का अभी रेट है एक सौ पच्चीस रुपये पैंतीस पैसे। आज की क्लोजिंग है सत्ताईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस की। और आपको यह जान कर के बड़ी खुशी होगी कि यह शेयर लॉन्ग टर्म के लिए ज़्यादा अच्छा है और अगर आप इसको पाँच से दस साल रखेंगे तो ये multibagger भी स्टॉक हो सकता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको बड़े ध्यान से जानना चाहिए और समझना चाहिए और आप अपनी कुछ research खुद भी शामिल इसमें कर लीजिएगा, क्योंकि यह सिर्फ मैंने किया है, हर कोई व्यक्ति संपूर्ण नहीं होता है, कुछ ना कुछ कमी कहीं ना कहीं रह जाती है। और यह स्टॉक मार्केट है, इसमें उतार चढ़ाव होते रहते हैं और व्यक्ति उसमें उलझ के कई बार रह जाता है। इसलिए सर्वप्रथम आपको यह भी जानना चाहिए और यह भी बात समझना चाहिए कि जब भी, भी आप स्टॉक मार्केट में उतरें तो आपको उसका पूर्ण नॉलेज होना चाहिए, यानी आपको फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिस्ट भी होना चाहिए। इसके लिए आप चाहें तो कोई छोटा सा कोर्स कर लें, टेक्निकल एनालिस्ट का ज़रूर कर लें और उसके साथ अगर फंडामेंटल कुछ चीज़ें हैं उनको भी पढ़ लें। अगर आप नए नए स्टॉक मार्केट में आए हैं तो आप इन बातों को ज़रूर ध्यान रखें। एकदम से ही आप इसमें मतलब इन्वेस्टमेंट करना शुरू नहीं कर दीजिए, क्योंकि टिप्स वगैरह के चक्कर में बहुत सारे लोग बर्बाद हो चुके हैं। तो यह कोई टिप्स नहीं है, यह सिर्फ स्टडी बेस पे है और आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए जब भी कोई इन्वेस्टमेंट करें उसमें स्टॉप लॉस को ज़रूर ध्यान रखें कि हम कहाँ तक इसका नुकसान बियर कर सकते हैं। परंतु यह नहीं है कि हर बार आपको स्टॉप लॉस पे ही वो चीज़ें कट जाएंगी। हर चीज़ को करने से पहले, जैसे डॉक्टर होता है तो पूरी उसकी एम बी बी एस की या बी ए एम एस की पढ़ाई पूरी करनी पड़ती है, कोई इंजीनियर होता है तो उसकी इंजीनियरिंग के लिए कोर्स पूरा करना पड़ता है। ऐसे ही आप फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिस्ट का कोर्स अवश्य कर लीजिए। और उससे पहले कि मैं ये वीडियो आपको पूरी डिटेल में बताऊं, आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा यह वीडियो अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। तो चलते हैं, जानते हैं कि यह वो कौन सा शेयर है जिस पे हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उस शेयर्स का नाम है Freshtrop fruits limited. इसकी डिटेल ये है, आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए आज के दिन में यह एक सौ बाईस रुपये दस पैसे लो गया है, एक सौ उनतीस रुपये पैंसठ पैसे हाई गया है और इसका 52 का अगर आप रेंज देखेंगे तो पचास रुपये लो है, पचास पैसे, और एक सौ छत्तीस रुपये इसका हाई गया हुआ है, यानी हाई के करीब है। तो इट मीन्स जो शेयर ज़्यादातर हाई के आसपास होता है यानी उसमें पोटेंशियल इतनी होती है कि वह आगे बढ़ सकता है और जैसे ही ये इसको ब्रेकआउट करेगा तो फिर एक नई रेंज में जाएगा जो कि यह एक सौ पचहत्तर रुपये के आसपास तक जा सकता है। सर्वप्रथम इसका पहला टारगेट बन सके बनेगा, यदि यह एक सौ अट्ठाईस रुपये से ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो फिर यह इसका पहला टारगेट एक सौ बासठ रुपये साठ रुपये करीब बनेगा। फिर अगर ये अगर एक सौ अड़सठ रुपये से ऊपर क्लोजिंग देता है तो इट मीन्स समझ गए कि आपको दस बारह रुपये और ऊपर मिल सकते हैं। वह है एक सौ सतहत्तर रुपये से लेकर के एक वह है या एक सौ अठहत्तर रुपये तक ये जाने की तैयारी में हो जाएगा। तो और अगर लॉन्ग टर्म के लिए आपको रखना चाहते हैं तो ये शेयर अच्छा है, आप अपने financial advisor से भी इस बारे में बात कर लीजिएगा। तो चलते हैं और जानते हैं कि ये तो मैंने आपको टारगेट्स बता दिए इसके कि अगर ये देख अट्ठाईस से ज़्यादा करता है तो क्यों करना है हमें इन्वेस्टमेंट, वो भी जानना बहुत ज़रूरी है। ये सबसे बड़ा पॉइंट होता है जिसके और इसके लिए एसएल है आपका सौ हंड्रेड रुपये यानी नाइन्टी एट रुपीज़ इसका एसएल बनता है, यानी पच्चीस छब्बीस रुपये जो भी अभी पच्चीस रुपये रेट है एक सौ पच्चीस, तो यानी आपके जिसमें जाने के लिए पच्चीस और दो सत्ताईस रुपये करीब जाने के लिए हैं और आने के लिए आपके पास है ठीक लगभग आपके समझ लीजिए एक सौ पच्चीस है तो आप इसमें समझ लो पचास रुपये तो आपको आने के लिए हैं, यानी पच्चीस जाने के तो वन इस टू टू का रेशो बनता है, जो कोई परफेक्टली ये एक स्टॉक मार्केट का नियम है, उससे यह सेट बैठता है कि एक रुपये जाने के लिए हों और दो रुपये आने के लिए हों, ऐसा ही करना चाहिए जो कि नियम बनाए बताते हैं ज़्यादातर। अब आप इसका देख लिए रेंज, और ये देखिए इसकी जिग जैग भी देखेंगे अगर मतलब शेयर का ऊपर नीचे जो होता है वह भी देखिए रेंज बाउंड ही रखता है। ये एक सौ बाईस रुपये आज इसने नीचे मारा है और हाई गया है एक सौ छब्बीस रुपये के आसपास। तो आप ये समझ लीजिए ये एक आ गया एक सौ बाईस रुपये दस पैसे नीचे और एक सौ उनतीस रुपये पैंसठ रुपये से हाई मारा है, तो यानी इसकी रेंज भी ठीक ठाक है, फिफ्टी परसेंट यानी छः रुपये के आसपास ही चल रहा है। इट मीन्स ये ठीक ठाक शेयर है। अगर एक परसेंट से कम ऊपर जिग जैग हो तो उसमें है। अब यहाँ देख लीजिए अगर आप ट्रेंड देखेंगे तो देखिए वेरी बुलिश इसका ट्रेंड दिखा रहा है। ये सब एनालिटिक्स इनकी जो टेक्निकल है उसके हिसाब से भी आप देखें। और इसका अगर आप देखें प्रीवियस क्लोज है एक सौ छब्बीस रुपये और इसे खुला था एक सौ सत्ताईस रुपये पंद्रह पैसे, यानी एक सौ अट्ठाईस से पार नहीं कर पाया, क्लोजिंग नहीं दिया है। इट मीन्स इसका अभी थोड़ा सा दिक्कत है। और इसमें वी वैप देखेंगे तो एक सौ छब्बीस रुपये, ये इसका वी वैप देखिए ये वी वैप इसका देखेंगे तो एक सौ छब्बीस रुपये अस्सी पैसे, यानी इसको जैसे ही क्रॉस करता है क्लोजिंग देगा तो ये बेस्ट शेयर हो जाएगा आपके इन्वेस्टमेंट के लिए। अब आप देखिए इस शेयर के तीनों इंडिकेटर देखेंगे आपकी मूविंग एवरेज बुलिश है, इसका देखिए टेक्निकल इंडिकेटर भी बता रहा बुलिश है, और मूविंग एवरेज क्रॉसओवर भी इसका बुलिश है। तो ये आपको मैंने डिटेल बताई देखिए, तो ये आप समझ लीजिए इसका मेन टारगेट आपका जो प्राइस है ये टारगेट आपके लिए जाएगा एक सौ अठहत्तर रुपये के आसपास जाने का इसका है। उससे पहले यह टच करेगा एक सौ बासठ रुपये इसको जाना ही जाना है। तो इस टारगेट के लिए आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, डिलीवरी बेसिस करना है इसका। इसका जो नया देखिए एवरेज आया है जो कल तक की क्लोजिंग का था वह पेवेट है एक सौ चौबीस रुपये अस्सी पैसे और एक सौ पच्चीस पे ये क्लोजिंग कर रहा है। इट मीन्स इसने जो भी डाउन साइड था अपना वो एक तरह से कर लिया है, अब इसका अप साइड ही बचता है और ये अप साइड इसका चालू होगा जैसे ही वैसे ही हमको इस पर ध्यान देना है। सबसे प्रथम आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए, कभी भी कोई शेयर का इन्वेस्टमेंट करें, कभी भी कोई भी शेयर का इन्वेस्टमेंट करें तो दो चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिए। तो अब इसका जो असली एसएल बन रहा है देखिए 50 जो 50 डेज का एवरेज होता है ये एसएल में लेके चलना चाहिए। एक सौ दो रुपये सतहत्तर पैसे ये इसका बन गया एसएल। जो मैं आपको 98 बता रहा था ये प्रीवियस मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से था, लेकिन जो कल की क्लोजिंग है उसके हिसाब से अब देखा तो ये एक सौ दो रुपये सतहत्तर पैसे है। तो इसमें अगर चार रुपये और भी करेंगे घटाया जाए, फोर्टी परसेंट करीब इसका घटाना मानते हैं, मतलब पॉइंट जीरो फोर का करीबन हो गया 98 के आसपास ही इसका अभी भी बन रहा है कि 98 से नीचे जाते ही हमको इससे एग्जिट करना है। ये इसका एसएल हो सकता है ये, लेकिन अपने आप financial advisor से भी सलाह ले लीजिएगा। अब आता है कि अगर आप देखें इसकी रिटर्न, देखिए आप रिटर्न क्या क्या आ रही हैं। देखिए एक मंथ की अगर इसकी रिटर्न देखें तो 36% करीब है, और आप अगर तीन साल की देखेंगे तो नौ परसेंट है। इट मीन्स क्या है कि तीन साल पहले इसमें कोई जान नहीं थी इतनी ना ये रिटर्न दे रहा था, लेकिन ये एक साल से रिटर्न देना शुरू किया, देखो हंड्रेड परसेंट एक साल में दे दिया है। मतलब अब इसमें पोटेंशियल आ चुकी है। अगर आप अभी भी इन्वेस्टमेंट इसमें करेंगे तो इसका जो पोटेंशियल है जो मुझको दिखता है दस साल का, वो हो सकता है पंद्रह सौ रुपये करीब भी ये चला जाए। लेकिन आप इतना लंबा रख पाएंगे, कोई रख नहीं पाता है शेयरों को, लेकिन आप कोशिश ये करिए कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लंबा इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उतना ही ज़्यादा इसमें फ़ायदा होगा। अब यहाँ पर देखेंगे आप तो ये दिखा रहा है आपका दिसंबर 2020 की सेल है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को विशेष रूप से। 11 करोड़ की सेल हुई है, डाउन लेकिन 4% करीब हुआ है, यानी कोरोना का जो इम्पैक्ट था उसके ऊपर सिर्फ 4% का फ़र्क पड़ा है कि डाउन हुई है सेल। अगर कोरोना नहीं होता तो इसकी सेल ज़्यादा होती। तो ये है फास्ट मूविंग एफएमसीजी कंपनी है जो कि फ्रूट्स वगैरह बनाती है कंपनी। अब आप देखिए, हर कोई देखिए इसकी अगर बाइंग पोजीशन भी देखें तो इसका मतलब ये है कि खरीद रहे हैं, तो ये देखिए 100% बाइंग हो रही है और ये बता रहा है इंडिकेट कि ये अच्छा शेयर आने वाले फ्यूचर के लिए ये शेयर आप रख सकते हैं। हो सकता है कि इस क्वार्टर में आपको 145 भी दिखा दे जल्दी से जल्दी। और आप इसकी चार्ट देख सकते हैं, इसकी जो रेवेन्यू है देखिए लगातार इनकी जो रेवेन्यू है इंटैक्ट रहती है, डेढ़ सौ एक वन फोर्टी करोड़ से देखिए नीचे गई नहीं है। ये देखिए 140 करोड़ थी इसकी कब 2017 में, 2018 में 175 और इसके बाद 2019 में 171 करोड़ और इसके बाद आपकी आई है 2020 में 165 करोड़, ये रेवेन्यू आई इनकी। तो यानी 150 करोड़ के आसपास इनकी रेवेन्यू आती ही आती है। तो ये अगर देखेंगे तो एक अच्छी कंपनी दिखाई देती है। और इसका प्रॉफिट अगर देखेंगे आप, देखिए कंपनी ने क्या प्रॉफिट अर्जेंट अर्न किया नहीं किया है ये देखिए। तो इसका 2020 में देखिए 4 करोड़ था और 2021 में 9 करोड़ हो गया, यानी बढ़ा ही है 5 करोड़, घटा नहीं है। और 8 करोड़ ये करती है। 17 में देखिए 8 करोड़, 2018 में 8 करोड़ के करीब, और ये देखिए 9 करोड़, तो 8 करोड़ 9 करोड़ इसका प्रॉफिट होता ही होता है हर साल। तो ये देख लीजिए कि इसमें हमारा पैसा डूबने के चांसेस कम हैं, इसलिए मैंने इस शेयर को चुना हो। बाकी आप अपनी मर्जी है और आप अपना इसमें research कर लीजिएगा। आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।